नमस्कार मैं बलजी ढाका फिनेकल कोजिंग सेंटर से आप सभी का स्वागत करता हैं और अब हम करते हैं यह प्रिवीशियर पेपर है 2017 में आया है प्रिवीशियर में बहुत सारे पेपर ऐसे भी थे जो काफी डिफिकल्ट थे कुछ एक पेपर ऐसे थे जो असान थे इसका मत कर देगा तो इससे यह पता सलता है 2017 में दो शिप्ट में पेपर का डिफरेंस है वो काफी ज़्यादा वाइट था यह बोल सकते हैं हम देखने कोशिश करते हैं इस पेपर में और देखिए अगर असान था तो आपको पूरे नमबर लेने चाहिए तो क्या आप इस पेपर म काफी ज़्यादा नीचे आ सकते हैं क्योंकि फिर जीके है और कोई पूर्शन होगा वो थोड़ा मुस्किल होगा अगर आप यह नहीं कर पाए तो तो देखने कोशिश कीजिए कि कोई ऐसाथ कोश्चन नहीं है जो आपको नहीं आ रहा है या आपको दिकत आई हो और आपक आपको देखते हैं तो यहां पर क्या आएगा तो 48 दूनी 96 में होता है 3549 यहां पर 9 आएगा कितने भी जाएगा आठ पर जाएगा क्योंकि 50 उता पता सट चार सो उससे कमी आई है तो आट चोशाड़ आच उसका मतलब यहां पर इसका कोई मतलब नहीं है रिमेंडर का यहा अगला question देखते हैं A can make a cup board in ten days B can do it in 50 days A cupboard बनाता है 10 दिन में B बनाता है 50 दिन में So B करते हैं 50 दिन में और a plus b plus c कर देते हैं तीनों मिलकर 7-6 दिन में 7-6 दिन में या 25 पटे 4 भी लिख सकते हैं अगर मैं तीनों का lcm lose या कोई a station का lose तीनों से divide हो जाए तो वह है 50 तो अब देखिए 50 को अगर मैं एक दिन का काम कितना वाद 50 को तो दिन से divide करें होंगा 5 unit एक unit और यहा जाएगा 8 unit क्योंग 848 और 25 इंटो 8 200 तो 48 दो 50 तो यह 8 और जाएगा a और b मिलकर कर देते हैं एक दिन में 6 unit है और a, b और c मिलकर करते हैं 8 unit इसका मतलर c कितना करता है 2 unit तो c एक दिन में 2 unit करेगा तो 50 unit करने में कितना समय लगेगा 25 दिन लगेगा भी इसका अनसर होगा अगला question देख लेते हैं what is the area of a rectangle if its diagonal is 26 cm and one of its side is 10 cm क्या वो लगया है कि यह rectangle है और इस rectangle में 26 इसका diagonal है मतलब यह वाला portion 26 है और एक side 10 cm है तो हमें बताना है इसका area क्या होगा इसका मतलब हमें यह side पता होने चाहिए तो यह 25 इस ट्रिपलेट है 5, 13, 12, 5, 12, 13 होता है 2 से multiply किया गए इसलिए तो यहां पे 10 है 80% यह अपनी माल को 80% उपर वो रेट लिग देता है MRP कर देता है और फिर 20% की discount देता है selling price बताना है अगर उसका cost price 450 रुपए मतलब कि cost price अगर 450 रुपए है और 180% बढ़ा देता है 0 से 0 का answer यहां पर पांस नहीं 45 और पांस दुनी 10, 208 यह 18 चोग बैतर और इंटु 9, 9 दुनी 18, 9 से 334, 1448 आ जाएगा इसका answer अगला question है what number should be added to each of the number कि हर number में क्या add किया जाए जिससे की वह continued proportion में बन जाए मतलब निरंत्रा अनुपात में बने इसमें क्या जोड़ता है तो इस तरह question हो कैसे करते हैं पहले यह देख यह मतलब क्या इसका 35 plus x 35 plus x 115 plus x is equal to 35 plus x और 175 plus x इसका मतलब यह है कि हर संख्या में कोई AC संख्या जोड़ दिया जाता है इसमें जिससे को continued मतलब समानुपात बन जाए उनका तो क्या है अगर हम इसको x square वगरा या quadratic equation बनाएगा तो बहुत time लग जाए इसलिए इस तरह है कि जब भी question आए option technique से आपको solve करने चाहिए तो मैं पहले देखता हूं 10 रख कर 35 plus x की value 10 कितना हो 45 यहां पर कितना हो जाएगा 125 हो जाएगा और इस साइड कितना हो जाएगा 53 और यहां पर कितना है 165 और 10 175 तो देखिए कितने से गया 5-45 और 25 और 125 साथ से गया 7-3 और 25 और 29-25 और 29-25 दोनों साइड एग जैसे है इसका समान उपात में ता अनसर क्या हो जाएगा पहला ही answer हो गया अगला question देखते हैं a batsman makes a score of 95 runs in 13th match and thus increases his average run by run per match by 4 what is his average after 30th match तेरवे match के बाद इसकी average जाओगी देखो तेरवे match में उसने 95 run बनाए और उसके बाद उसकी 4 average बढ़ जाती है तो मानलों पहले उसकी average थी x और उसने 12 match पहले खेले तो 12 x total run बनाए तेरवे में कितना बने 95 इसका मतलब यह 13 match में total run होगे divide करूँ है 13 से तो यह average आजाएगी और average क्या है कि पहले जो average थी पहले कितनी थी x उससे 4 जादा हो जाती है तो 13 की average ही है तो इसको मैं solve को मत क्या हो जाएगा 12 x plus 95 और 13 x plus 52 तो x के value कितनी हो जाएगी 95 minus 52 कितना हो जाएगा 5 मेंच 2 दो गए 3 और 9 मेंच 5 के 4 x के value आजाएगी 43 मतलब पहले average थी 43 और पोचा गए 30 में क्या होगी तो यह बढ़ जाती है 43 plus 4 कितना हो गया 47 average है 30 में तो gain percentage क्या होगा हम इसका और इसका LCM ले लेते हैं 12 और पांच 60 total item मान लेते हैं 60 unit 60 बनाना मान लेते हैं तो 12 को खरीदता है वो 50 रुपए में 60 को कितने में खरीद देंगा 50 बटे में 12 x 60 यह आगया CP अब 5 बेजता है 40 में 5 बेजता है 40 में तो 60 कितने में बेज़ेगा 50 into 60 यह जाएगा 480 रुपए में जो 250 की खरीदता है 480 बेज़ रहा है इसका 230 का प्रोपिट हो रहा है किस पे 250 पे क्यूंकि यह CP है 100 पे कितना प्रोपिट होगा यह बाद उसने पुछी है तो 23 into 4 कितना हो तेज़ेगा 1 में 92 इसका अज़ेगा C अगला question पुछा गया है कि two laborer है A और B उनको 2750 रुपए मिलते हैं total A को 150 percentage ज्यादा मिलते हैं B की तूल ना में अगला question है कि a man travel day distance over 50 km ने 8 hours 50 km आठ गंटे में तेया करता है और कुछ वो दूरी पैदल सलकर तेया करता है और बाकी जो दूरी है पाटली करता है 7 km पर 30 गंटे गंटे से cycle से तो बताओ दोनों की बीच का उसने जो distance travel किया पैदल चलकर वो कितना था पैदल तैकी वी दूरी हमें बतानी है तो टोटल टाम कितना है 8 गंटे और दूरी कितनी है टोटल है 50 गंटे तो 5 km की गती से चल रहा है और पैदल चल रहा है 5 km और हम माल लेते हैं यहाँ पर चला और बाकी चला वो 7 km गती से कितना बाकी टाइम कितना वाजगा 8 माइनस x 8 माइनस x तो यह कितना है स्पीड इंटू टाम डिस्टेंस होगे तो टोटल डिस्टेंस कितना है 50 आप बोल सकते हैं 5 x प्लेश सबपन और माइनस 7 x is equal to 50 है तो माइनस 2 x is equal to minus 6 x के value आजाए तो तीन गंटे चला है तीन गंटे चला है वो पैदल और पांच गंटे चला है वो cycle पर चला है तो और दूरी कितनी थी त्या कि पैदल चला कि पांच इंटू 3 15 km और बाकी दूरी कितनी थी है उसने की cycle से 35 अगला question है compound interest in two years at 8% per annum is Rs.4160 what is the sum invested जो को 100 रुपे पे 8% के इसाब से compound interest कितना हो जाता है successive percentage लगा सकते हैं 8 plus 8 और plus 8 into 8 divided by 100, 0.64 मतलब की 100 रुपे पे 16 रुपे इसाब से compound interest बनता है 100 रुपे इतना बनता है 100 रुपे एक पे कितना बनेगा 16.64 और हमें बताना है 4160 पे कितना बनेगा deciml की जगह मैं 100 यहां पे कर देता हूँ 4 से कर जाएगा 35 हो जाएगा और यह जाएगा 4.164 और 16.64 यह 10 से कर जाएगा सीदा तो कितना जाएगा 25 और यह 30 हो 25,000 पे इसका answer हो जाएगा समझ होगा इसका answer होगा 61 question है इसको हमें solve करना है और x की value बतानी है तो पहले इसको multiply करते हैं 12x, और 5 ती ए 15 और –1 by 6 is equal to 7 by 6 और मैं इसको इससाइड ले जाता हूँ 6 बाटे 5 को , और इसको भी मैं इससाइड ले जाता हूँ 6 बटे 5, और इसको भी मैं इससाइड ले जाता हूँ 1 बटे 6 ताकि यहां पे से इसकर कितना हो बच गया तो कितना हो जाए ले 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 लेता हूं 30, 36, 35, 35 हो जाए उपर, और 6, 36, 37 और 5 आ गया, 35 और 5, 40, 40 में से 37 गए, 4, 4 बटे में 30, या 2 बटे में 15 लिख सकता हूं है, 4 बटे 30 का अंदर 2 बटे 15, और इधर है 12 x बटे में 15, तो 15 से 15 गैंचल, 2 से 1 है, x के वल्यू कितनी आ ज है, जो यही निकालना तर, आगला question है, 62, a-b की value है 10, a-b-21 है, तो हमें बताने इसकी value क्या होगी, देखो यह, इसका formula क्या हो, तो a-b और a square plus b square और plus a-b, देखो हमें a-b दिया हुआ है, यहाँ पर, a-b दिया हुआ है, तो a plus b square निकाल सकते हैं, किस से, इस से निकाल सकते हैं, तो के तना हो जागा, a square plus b square और minus 2ab, is equal to, कितना है 100, तो 10 की power 2 है, तो 100 हो जाएगा, और a-b दिया हुआ है, हमें minus 21, तो इसकी 10 मिशे दोगा, 8 और 9 मिशे दोगा, 5 यह 8 हो गया, अब मैं a-b है, यह 10 कर लेता हूँ, यहाँ पर, यहाँ पर 8 लेकर देता हूँ, और minus a-b मिशे में, 21, तो कितना हो जाएगा, यहाँ जाएगा, 8 मिशे दोगा, 7, 5 मिशे दोगा, 37, इंटु 10, 370 इसका अनसर हो जाएगा 20 का अनसर होगा, अगला question है, 63, sum of twice a fraction in 5 times is reciprocal is 7, what is the fraction, sum of twice a fraction, twice a fraction, इसी तरह question को भी आपको option से करने चाहिए, क्योंकि वरना quadratic equation बन जाती है, तो क्या है कि sum of fraction, sum of twice a fraction, इसका मैं 2 गुना करूँ, तो कितना हो जाएगा, 4 बटे 5, और इसका ब्रेसिव प्रोकल, ब्रेसिव प्रोकल का मतरा उल्टा, 5 बटे 2 का 5 गुना, तो क्या यह 7 बन रहा है, यह 7 नहीं बनेगा, क्योंकि यह fraction में चला गया, अब इसको भी कर लेत हूँ, 2 गुना करूँ, तो कितना है, 10 बटे में 4, और यह हो जाएगा, 4 बटे 5 का 5 गुना, यह भी fraction में जा रहा थी, यह नहीं होगा, फिर तीसरा देखते हैं, 5 बटे 2 को 2 से करूँआ, और 2 बटे 5 को 5 से करूँआ, तो यह कितना हो जाएगा, यह cancel, और यह cancel, और यह cancel, तो यह 7 के बराबर हो रहा है, C इसका नसर हो गया, अगला question 64 है, 3rd and 6th term of arithmetic progressions are 19 and 37 respectively, what is 30th term, 33 और 30 term है arithmetic progression, क्या formula होता है, A plus, जखो पहली term, और फिर क्या है, जैसे 3rd term है, तो 2D, यह 3rd term हो गई, इनका कितनी है, 19 है, यह 2D क्या है, D है, difference, 2 term का difference, और पहली term, तो 3 हो जाएग यह 3rd term होगी, आगे है 6 term, 6 term होता है, A plus में 5D, तो 6 हो जाएगी, और वो कितनी है, वो 37, इससे क्या है, कि हमें difference और A की value निकल जाएगी, तो minus करेंगे, कितना, minus 3D, और 37 में से 19 minus करेंगे, तो कितना हो जाएगा, 17 में से 9 हो गए, 8 हो जाएगा, और यहां पर हो जाएगा, 2 में से 1, और यह minus करेंगे, तो कितना हो जाएगा, D के value आजाएगी, 6, difference तो हो गए, 6, 6, 2, 12, यहां के आजाएगा, A plus 12 और 9, तो A के value कितना आजाएगी, 7 आजाएग, 19 में से 12 गए, 7, तो हमारे पास आजाएगा, D आजाएगा, और A आजाएगा, निकालना है, 38 term निकलन हमें, A कितना है, 7 है, और 12 कितना है, 12, 6, 22, तो कितना आजाएगा, 79 आजाएगा, 38 term, answer क्या होगा, A, अगला question करते हैं, 65, what is the reflection of the point, इस point का Y में, line में reflection बताना है, मतलब, कि यह जो point है, 5 और 2, यह X और यह Y है, 1, 2, 3, 4, 5, और यह 1, 2, 3, 4, 5, यह साइड है, तो यह 2 तक है यह 5 और minus 2 है, X, Y, इसका, और minus 1, यहाँ यह, minus 2 है, यह Y की line है, जो minus 1 की है, हमें बताना है, इसका जो reflection है, मतलब, इसकी चाया है, परचाई है, यह अगर दरपन है, तो, इस side कितनी होगी, तो जितनी यह दूरी है, इतनी यह होगी, यह 1 है, क्योंकि यह 2 था, और यह 1 की difference यह 1 यहाँ पर होगा, और यह 5 agities रहेगा, X की दूरी यहाँ परचाई कितनी होगी, यहाँ पर होगी, तो इसका जाएगा, तो आनसर क्या हुआ, पांसर जीर, C इसका अनसर होगा, आगला question करते है, 66, coordinates of centroid of a triangle, ABC, यह coordinate दिये है, centroid के, और एक triangle दिये उसमें, और हमें बता होगी, ऐसे करके दिये है, तो यह ABC, इसके जो centroid में, यह दिया हुआ है, और हमें A और B का दिया, C के coordinate निकालना है, तो क्या formula होता है, X is equal to, X का है centroid, x, y centroid होगा, यहाँ पर x, y centroid होगा, तो क्या होगा, x1 plus x2 plus x3, divided by 3, और y के वह लिए कितनी होगा, y1 plus y2, y3 divided by 3, यहा यहाँ, y1, x2, y2, x3, y3 हमीं निकालना है, और यह दिया होगा, अब देखिए, minus 3, x2 कितना है, plus 3, x3 निकालना है हमें, divided by 3, और x कितना दिया होगा, वह दिया होगा, minus 1, तो इससे यह cancel होगा, x3 कितना होगा, यह होगा, minus 3, तो एक तो आगा, minus 3, तो इसमें और इसमें, दो में, इसका होगा चलेंगे, यह देखिए, y1, y1 कितना है, minus 1, y2 कितना है, 5, और y3 निकालना है, divided by 3, is equal to 4, तो 5 और minus 1, 4, और इस side 12 होगा, तो 12 में 4 होगा, 8, y3 कितना होगा, 8, value आजाएगे, तो minus 3 और 8, इसका answer क्या हो जाएगा फिर, a, अगला question है, यह दिया होगा है, slope और हमें a की value निकालना है, क्या formula होता है, minus a by b slope होता है, किस लाइएगा, और minus a by slope वो मतलब, यह a है, और यह b है, तो a minus है, इसके आगे लगा दिया, और b कितना है, 3, और वो कितना दिया होगा minus 2 by 3 दिया होगा है, तो 3 से 3 cancel, minus से minus a गी value दो आगा होगा है, अगला question देखते हैं, 68, D and E are points on side AB and AC of triangle ABC, DE is parallel to BC, if AD ratio DB is 2 is to 3, and area of ABC is 100 square centimeter, what is the area of quadrilateral BDEC, लो एक triangle दिया है, ऐसे कर के triangle दिया है, और इसका D or E, ABC के triangle है, और यह parallel line है किसके, इसके BC के, DE, और फिर दिया होगा है AD, इसका ratio और इसका 293 में है, मतलब कि टोटल 5 है, तो 2 यह, 3 यह, इसका area, टोटल का area दिया होगा, पूरी triangle का, वो दिया होगा 100 centimeter square, इसका 100 centimeter square दिया होगा, और हमें बताना है, कि इसका कितना area होगा, मतलब, यह portion कितना, और B, D, E, C, यह वाला portion, यह वाला portion हमें बताना है, तो हम क्या करेंगे, इसका area निकाल दिया, 100 में से minus कर देंगे, इसका area तो यह याद रहेगा, और इसका area, यह क्या है, 2 similar triangle है, A, D, E, और ABC similar triangle है, और similar triangle का formula होता है area का, side का, respective side का square के, ब्राबर होता है, उसका side कितनी है, 2, तो 2 का square, और पूरी कितनी है side ABC की, इसकी side है 5, तो 5 का square, और वो उसके area के बराबर हो, इसका area मालो X है, इसके चोटे वाले हो, तो बड़े वाले का ABC का कितना है, जो दिया हूए में 100, तो यह 35 है, 25 तो 100, और इस side जाएगा, तो 4 तो 16, इसका मतला अगर यह 16 ह यह वाला area, तो बाकी कितना हो जाएगा, 100 minus 16, 84 हो जाएगा, answer होगा A, अगला question है 69, what is the value of sine 30, sine 30 कितना होता है, 1 by 2, 4 2 into cos, cos 30, यह कितना हो जाएगा, cos 30 होता है, root 3 by 2, तो कितना हो जाएगा, 1, यह answer हो जाएगा C, क्योंकि यह 1 by 2 है, और आप खुलना चाहे तो इसको खुल 3 divided by 2, यह cancel हो जाएगा, 3 is cancel होगा, अगला question है, triangle A, X, Y, Z is right angle at Y, और जो Z angle दिया हो 60 degree है, तो हमें length Y, Z निकालना है, तो Z X की length इतनी दी है, देखो, right angle triangle triangle है, ऐसे कर कि right angle triangle है, और Y पे right angle बन रही है, और Z जो triangle दिया हो, angle दिया हो 60 degree है, और Y, Z हमें निकालना है, मतलब यह न निकालना है, और Z X, मतलब यह दिया हो, 3 root 3, तो हम क्या करेंगे, cos theta कितना होता है, cos theta, अगर मैं इसको x मालना हूँ, x बटे में 3 root 3, cos theta होता है, और cos 60 degree कितना होता है, 1 by 2, cos 61 by 2 हो जाएगा, तो यह कितना हो जाएगा, पर X के value हो जाएगा, 3 root 3 and divided by 2, 3 root 3 divided by 2, यह इसका अन 12 है, तो हमें यह कितना होगा, 5, 12, 13, पाइसा को स्टिपले होता है, तो और कोट कितना हो जाएगा, यह बटे में यह, 12 बटे में 5, अगला question है, 72, ratio of the number of years in which the foreign exchange reserve are above the average reserve, to those in which the reserve are below the average reserve, और पर क्या दिया हो है, study the following, यह bar chart दिया होए है, और इसमें graph दिया होए है, foreign exchange reserve का, उ इसमें US million में है, और यह 91, 92 से लेकर 98, 99 तर, इसका मतलब क्या कि यह 98, 99 है, और यह 91, 92 बटे माना जाएगा, और हमें बताना ratio of the number of years, यह जो foreign exchange reserve है, और वो कितना है, average से, इसका मतलब सभी को जोड़कर, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8 से बाग देना है, सभी जोड़कर 8 से बाग देना है रिड़कर, और यह जाएगा, इसका, average आजाएगा, कितने साल ऊपर है, average से और कितने साल नीचे उसका ratio में निकाल रहे है, ति इसका जोड़ कैसे करेंगे? 0 है सभी में, तो unigit 0 हो जाएगा, 4 2, 6, 8, 8, and 8, 14, 17, 18, 19, 21, 28, 22, 27, 29, 20,31, 25, 26, 29, 28 केरीद 2 हुआ दोर 3,5 से 27 और 10 साथ 23 सा तरह सु 30 सा तरह सु 30,25 यह आजाएगा ऐसे शेड़ा चला जाएगा आठ टी उन चिचला जाएगा आठ वी तीन ॐश्यू इस तीने हजार 50 तीने हजार 180 एरे जा गया अब इससे जादा कौन से एक तो यह जादा है, एक यह जादा है, एक यह जादा, तीन साल जादा है, और इसका मतलब 5 कम होंगे, total 8 है तो 3 और 5 का रिश्यो आजाएगा, अगला question है, Foreign Exchange Reserve in 96-97, 96-97 कौन सा यह वाला, what approximately, what percentage is the average Foreign Exchange Reserve over that period under review? कि जो average है उससे ये कितना ज्यादा है तो average कितना था 3480 था 3480 था और ये कितना है 4320 इन्टु 100 ये परसेंटेज कितना ज्यादा था तो कितना हो गया ये से लाजाएगा तो कितना हो जाएगा था 3480 था 3480 था तो यहां पर चारते 32 था तो कितना हो जाएगा वह जाएगा तीन से चला जाएगा 29 37 और 3 आजाएगे 36 188 था तो 3600 को 29 से भाग देना है अगर मैं 30 से भाग देता तो आ जाता है हां पर तो आ जाता है, यहाँ पे 120, लेकिन यह थोड़ा सा कम है 29, इसका 120 से थोड़ा से ज़्यादा, तो 120 से थोड़ा से ज़्यादा यह है, D इसका अनसर हो जाए, approximate समने calculate कर दिया, अगला question है 74, percentage increase in the foreign exchange reserve in 97, 98, 97, 98 कुन सा है, यह वाला, और 93, 94, 93, 94 कुन सा है, यह वाला, इससे कित 220 से यह 5040 से डबल होगा, मतलब 100% increase हुआ, यह इसका अनसर होगा, अगला question है, ratio of the sum of foreign exchange during 91, 92, मतलब यह, 92, 93, 93, 94, इन तिनों का जोड़, sum पूछा है, sum, और इसका ratio 95, मतलब इसका 96, 97, इसका ratio, इन तिनों का जोड़, और इन तिनों का जोड़ का ratio क्या होगा, तो देखिए यह कितना होगा, 0 तो पहले आ जागा, इसमें left side, right side, फिर है 4, 8, 2, 6, 2, 8, 6, 7, 13, 5, 18, एक carry किया, 2, 3, 5, 2, 7, 8, यह ता जागा, left side में, और right side में कितना जाएगा, देखो, 0 तो होज जाएगा, 2, 3, 2, 4, 4, 8, यहां पर आ गया, 1, 3, 4, आ जाएगा यहां पर, 5, 4, 9, 12, यह जाएगा, 0-0 कैंसर जाएगा, अब चला जाएगा यह, 4 से जाएगा, 222 जाएगा है, 4 ती यह 12, 12, 14, 14, 14, 13 से चला जाएगा, 6, 20 से चला जाएगा, 6, 15, 30, और 6, 12, 6, 3, 18, और 6, 42, 37 और 52 गा रिशु आज़ा जाएगा, आंसर क्या हुआ, आंसर हो जाएगा इसका C, तो इस तरह से हमने 75 questions, टोटल 25 questions हमने कर दिया हैं, और इसमें आपके लगवग सभी correct होने चाहिए, और 25 minutes से नीचे आपका time लगना चाहिए, इसमें, thank you very much for watching this.